बड़ी खबार जिन्द में किसानों ने लिया बड़ा फैसला जिन्द से बड़ी खबार दिल्ली के बाद हरियाना में होगी ट्रेक्टर प्रेड ट्रेक्टर प्रेड का ऐलान किया है जिन्द में किसानों ने किसानों की सरकार और मंत्रियों को चेतावनी किसानों ने सरकार औ निकालेंगे किसान, ट्रॉल्यों में सवार होकर जहांकिया निकालेंगे किसान, ट्रेक्टर ट्रॉल्यों में बैटकर जहांकिया भी निकालेंगे, जिन्द के खटकर टोल से शेहर तक किसान करेंगे परदर्शनी, किसानों ने ट्रॉक्टर प्रेट का रूप तै भी कर लिया बड़ी खबर से आपको रूबरू करा रहे हैं प्रशासन के रूट पर भी जाने को तयार यानि प्रशासन के तरफ से जो रूट तयार किया जाएगा उस पर भी जाने को तयार है तो जिन्द में किसानों ने लिया बड़ा फैसला जिन्द से बड़ी खबर दिल्ली के बाद ह 15 अगस्त को जंडा नई फाराने देंगे इसका भी ऐलान किसानों ने किया है 15 अगस्त के दिन जिंद में रोश मार्च निकालेंगे किसान प्रेक्टा ट्रॉलियों में सवार होकर जहां किया भी निकालेंगे बड़ी खबर से आपको रूबर उकरा रहे हैं बता दें आपको क तीन किर्से कानून की वापसी की मांग को लेकर लगातार किसान सरकार पर दबाव बनाने के लिए तरह तरह के कारे कर्मों के माध्यम से प्रेशर बना रहे हैं लेकिन बात अभी तक बंती हुई दिखाई नहीं दे रही है इस बीच जिन्द में किसानों ने बड़ा एलान क किया है किसानों ने कहा है कि 15 अगस्त के मौके पर वो ट्रेक्टर ट्रॉलियों से जाक्या भी निकालेंगे और इस पर ज्यादे जानकारी के लिए हमारे संवधाता विजजंदर हमारे साथ जुड़ गया है विजजंदर सवाल यह है कि जिस तरह से तीन किर्सी कानून को ल लिकालेंगे और किसी भी सरकार के जो मंत्री हैं उनका वहां पर जंडा नहीं फाराने देंगे क्या माना जाए ठकराओ बढ़ रहे हैं किसानों ने ट्रेक्टर प्रेड का रूट टै किया है उन्होंने काया कि प्रशासन के रूट पर भी वो जाने के लिए तैयार हैं बड़ी खबर से आपको रूबरू करा रहे हैं जिन्द में किसानों ने बड़ा फैसला लिया है और दिल्ली के बाद हर्याना में होगी ट्रेक्टर फ्रेड इसका ऐलान उन्होंने किया है किसानों की सरकार और मंत्रियों को चेतावनी सरकार और मंत्री को भी किसानोंने चेतावनी दिये किसी मंतरी को 15 अगस्त को जंडा नहीं फाराने देंगे इस बात का भी उन्होंने आइलान किया है 15 अगस्त के दिन जिन्दे में रोश मार्च निकालेंगे जिस तरह से लगतार तीन किर्सिक गानून पर जो किसान है वो धरना परदर्शन कर रहा है पिछले आठ महीने से लगतार व विरोध परदर्शन करके सरकार पर दबाव बनाने के कोशिश कर रहा है ताकि बात बन सके लेकिन